नमस्कार दोस्तों, मैं Dinesh Sandhu आपका स्वागत करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल के ऊपर। अगर आप नए हैं तो चैनल को Subscribe कर दीजिए। आज के वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे एक आरटीआई फाइल की गई थी Aadhaar Card से रिलेटेड, जो कि जानना आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, और जो इसका रिप्लाई आया था हमारी सरकार की तरफ से वो आपके लिए जानना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। एक आरटीआई डाली गई थी आंध्र प्रदेश के रहने वाले मिस्टर एमबीएस अनिल कुमार राजगिरी ने, और उन्होंने हमारी सरकार से एक सवाल पूछा था कि क्या आधार मैंडेटरी होता है फॉर रजिस्ट्रेशन ऑफ डेथ और नॉट। ये सवाल जो है वो उन्होंने हमारी सरकार से पूछा था। इसका रिप्लाई जो आया था, जो रिप्लाई दिया गया था registrar general of union of India ने, उन्होंने कहा कि आधार नंबर मैंडेटरी नहीं है for registration of birth and death. तो चाहे आप बर्थ की रजिस्ट्रेशन करवाते हैं या फिर डेथ की करवाते हैं तो वहाँ पे आधार नंबर मैंडेटरी नहीं होता है। हमारे देश के अंदर जो रजिस्ट्रेशन होती है बर्थ की एंड डेथ की, वो होती है according to the provisions of registration of birth and death act 1969। इस एक्ट के प्रोविजन के अकॉर्डिंग ही हमारे देश के अंदर बर्थ की और डेथ की रजिस्ट्रेशन होती है। और इस एक्ट के अंदर कोई भी प्रोविजन नहीं है जो Aadhaar Card को परमिट करता हो एक आइडेंटिटी को एस्टेब्लिश करने के लिए किसी भी इंडिविजुअल की for the purpose of registration of birth and death. इससे पहले भी सुप्रीम कोर्ट की बहुत सारी जजमेंट्स आई थी Aadhaar Card से रिलेटेड कि आप Aadhaar Card को मैंडेटरी नहीं कर सकते हैं किसी भी फील्ड के अंदर। तो यही था आज के लिए। तो ये इंपॉर्टेंट एक आरटीआई थी जो कि जानना आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट था कि चाहे आप बर्थ की या फिर डेथ की आप करवाते हैं रजिस्ट्रेशन, तो वहाँ पे Aadhaar Card Mandatory नहीं है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। कोई क्वेश्चन है, क्वेरी है, फिर सुझाव है, वो भी कमेंट कर सकते हैं। अगर आप ये चाहते हैं कि नेक्स्ट वीडियो इस टॉपिक के ऊपर बनाऊं तो आप वो भी कमेंट कर सकते हैं। चैनल Subscribe नहीं किया तो कर दीजिए। Thank you and thanks for watching.